जहिंद बच्चों लेकर आचकों मैं आप लोगों के लिए लोसाई चैप्टर चैप्टर नमर 17 आरेसे करवाल आईसे सी बोर से एमसी की उसकी कोईशन्स तो सबसे पहले देखिए फर्स्ट कोईशन में क्या का जै दा लोकस इसदा क्या है वो देख लेते हैं आप लोगों को ज्यादा कंसेट जो वो डिटेल में नहीं समझाने वालों ठीक है तो यहां पर आता था मैंने जो आप लोगों को एक लोसाई का जो डेफिनीशन बताया तो यही बताया था तो लोकस इसदा पाथ ट्रेस्ट बाए यही चीज़ एक्जेक्टली हमने सेम आपको बताया था कुहां पर कोई सबी पाथ होता था याद आया था अच्छा जो लोकस था यह लोकस आपके पास पुलूरल फॉर्म था और यह जो लोसाई लोसाई की स्पैलिंग ल वो सी आई है कही बार बच्चे बोलते हैं सार इस लोसाई भीके वह लोकस यह आपके पासिंगुलल फॉर्म और यह आपके पास पूर्र क्ड vegetation भाथ है अग्ला देखे अधूल पोई स्पैलो पॉर्म शो ठीक्ट उबिए बिवें पूर्म तू लुं दा तो यह जो लाइन होता था इनके बीच के यह जो एंगल्स होते थे पूरे को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाड़ करता था यह जो पॉइंट इक्वी डिशचन्स होते हैं तो यह एक एंगल्स का काम करता है बिटीविन दा लाइन के बीच के एंगल्स को क्या करता है बाइसेक्ट करता है सबसे पहले मैंने आप लोगों को यही बता आया था देखिए यह छोटी छोटी चीज और दूसरा पता है दो पॉइंट से लाइन से जोइनिंग है उनके मिड़ पॉइंट को जोइन करते है अगला अगला आपके पास टॉपिक है यह देख लीजें प्रम तो गिवन इक्वी डिसन्स पे होते जैसे यह लाइन में ज 2005 कर दिया इसके के यह весь इन्ध भी यह दो सबहरत तो जीजदा पॉस एक रिवीजन के लिए मैं आप लोगों को फटाफॉट कर sentir नेक्चे यह रहीं और दोनों parallel line से equal distance पहोना चाहिए वह वह पॉइंट और move कर रहा हो एने straight line मतलब 100 % बीचो-bीच में यहां ले ले तो मैं फिर यहां ले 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 लेता हो बिल्कुल इक्वल डिशनस पह रहना चाहिए parallel line के straight line में होना चाहिए और बिलकुल बीच ओबीच में बोला है तो यह जो line होगा वो क्या होगा आपके पास parallel होगा दोनों ही line के ठीक है given line के parallel होगा समझ में आगई बात ठीक है चलिए आगे की बात कर लेते question number 6 की इसलोक्स अब the center of a wheel तो विल यह रहा मेरे पास माल लिज्य यह मेरे पास क्या एक वील है ठीक है यह माल लिज्य एक वील मेरे पास which wheels is on a horizontal road तो horizontal road ले लिजे ये is a straight line parallel to the road at a distance equal to देखें तो आपको पता होना चाहिए the locus of the centre of the wheel centre of the wheel ये है ये move कर रहा है ये wheel आगे गया होगा मान लिजे हाँ आया होगा तो ये centre ये हाँ आया होगा wheel आगे गया होगा centre ये हाँ आगा बताना है कि इन पैरलल क्या बताना एक डिस्टंस इस इक्वल टो पैरलल रोट टुद एक डिस्टंस इस इक्वल टू तो इसे ऐसे चीज आपको थोड़ा सब बना कर समझने की जरूरत है यह सेम कंचेप्ट हमने आपको समझाया हुए यह सेम कंचेप्ट हमने आपको समझाया हुए ठीक है next the locus of a point which is inside a circle तो एक circle के कहीं पर भी एक point है मान लिजे Is Equid Distance From Two Given Points On The Circle मतलो Circle पर यहां और यहां पॉइंट है उसे Equal Distance में यह वाला Distance यह वाला Distance Equal है Is The Diameter Of The Circle Which Is Dash To The Code Of The Circle Joining The Given Points तो देखें यहां से फिर दो पॉइंट्स होंगे इनको जोइन करेंगे तो इनका यह वाला Points होंगा Equal Distance है फिर यह वाला बनाएंगा equal distance फिर यह वाला बनाएंगा equal distance पे ऐसे चलता जाएगा था हमारे पस क्या निकल खरा जाएगा diameter और यह जो diameter होगा वो देख लिजे इन code पे क्या है ये पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर कह देंगे आप ठेक ना इकल डिसेंस पे जब होता है था नेक्स्ट आपके पास अभी जो मैंने आपको समझाए ठीक वह यह और कुछ और नहीं है तो वह जो पॉइंट होते हैं यह वाले जो अभी जिसे मैंने diameter बनाया था सारे यह वाले वह क्या होते हैं कोड के midpoint से जाते हैं तो यह है इसका answer ठीक है नेक्स्ट बड़ाई अच्छा question देखिएगा समझेगा इसमें का आज यह लोकस ऑफ पॉइंट which is equidistance from two given concentric circles concentric circles क्या होते हैं पहला circle दुसरा circle जिनका center common उनको concentric circles क्याते हैं यह पहले का radius r1 है दुसरे का radius बड़ा वाला यह वाला पूरा का पूरा कितना आपके पास r2 है और इन्होंने दे भी रखाई the circle of the radius this dash dash अब कहा जाते हैं एक ऐसा circle बता है जो कॉंसेंट्री को given circle के it lie between them इन दोनों के बीच में लाई करते हैं यहां यहां पर लाई करते हैं इस वाले circle का radius बताने आपको इस वाले circle का तो यह वाला circle कहां लाई करेगा किसके r1 पलस r2 का mean दोनों के radius का mean निकाल देजी तो mean यह रहा r1 पलस r2 by 2 100% यह एक example लेता हूँ पहला circle है 3 cm का लिए लिजे दूसरा circle 5 cm का होगा मान लिजे पूरा इनका mean निकाल लिए तो 3 पलस 5 divided by 2 कितना हुआ 8 by 2 कितना है यह 4 मतलब अगला जो circle होगा 100% के 20 में लाई करेग और इसमें कहा जाता है if a and b are fixed points तो a को यहाँ पर fixed कर दिया बी को यहाँ पर fixed कर दिया चलिए then the locus of a point P such that angle a, p, b is 90 degree तो a, p और b यह वाला 90 degree है is the circle with a, b as a, b के क्या बनते diameter देखे यह वाला angle and cyclic property जो आप circle से याद किजिए इस टाइब से जब बनता था semi circle वाला angle कितना होता था 90 वाला यह भी आपको मैंने loci chapter में करवाया हुआ है बहुत अच्छे से ठीक है तो उमिद करता हूँ और सभी को समझ में आ गया होगा और अगर ऐसा है तो फड़ा फड़ी वीडियो को लाइक करजिए साथ एगर अभी इस चैनल पर एक नई student चैनल को सब्सक्राइब करके बैल अकन जोरो प्रेस किजिएगा चलिए मिलते हैं कि लिए वीडियों प्रैक्टिस करते रहिएगा जैहिन